Hello and Welcome Everyone, आज हम पढ़ने वाले हैं Class 10 का Light, Reflection and Refraction देखो, जब भी हम लोग Reflection की बात करते हैं, तो उसके अंदर क्या होता है? एक Ray of Light आ रही होती है और वो सरफेस से टकराने के बाद Bounce Back करती है, मतलब कि लौट जाती है तो इसी फिरोमना को हम लोग Reflection बोलते हैं Refraction के अंदर क्या होता है? जैसे हमने एक Ray of Light को Water से पास करा जैसे ही ये Ray of Light Water से पास हो रही है, इसको देखो सीधे इस Position में जाना चाहिए था लेकिन ये हल्क इसी Tilt हो गई, वाई? विकॉज ये Air के अंदर आई है, Air क्या होता है? थोड़ा Lighter Medium होता है एर थोड़ी Light होती है, तो इसकी हल्क इसी है, जो Position चेंज होई है इसी Phenomena को हम लोग बोल देते है, Refraction Reflection के अंदर क्या हो रहा था? Bounce Back हो रही थी Refraction के अंदर क्या हो रहा था? हल्क आसा इसने जो इसकी Position थी, वो Change करी Due to the Medium Generally दो Type के Sparical Mirrors होते हैं एक होता है Concave और दूसरा होता है Convex Concave की जो Reflecting Side होती है, वो अंदर की तरफ होती है, ये देखो Cave, मतलब Cave का रास्ता कैसा होता है? कुछ इस तरीके का गुफा जैसा रास्ता होता है अंदर की तरफ और Convex की Reflecting Side हमेशा बहार की तरफ होती है, Bulging और रखी होती है, ये Outwards तो आई होप अब आपको Clear होगा Sparical Mirrors के बारे में अब मैंने बुला है Sparical Mirrors, two type के Sparical का मतलब क्या होता है? Goal, तो मतलब पहले कभी ना कभी ये एक Goal से Mirror से ही Divide होके आई है Concave और Convex बिलकुल, कुछ इस तरीके से दिखते थे पहले Concave और Convex जब हमने इने बीच से काटा, Divide करा तब जाके हमें ये अलग-अलग मिले हैं अब ये जो बड़ा सा Sparical Mirrors है, इसके कुछ Important Points हमें पढ़ने हैं देखो जो बड़े से Sparical Mirrors का Center Point होता है, इसे बोलते हैं हम लोग Center of Curvature और इसी के सामने होता है Pole, जिसको हम लोग P से Represent करते हैं और Center of Curvature को C से अब जब भी हम लोग Center और Curvature और Pole को जोडते हैं एक Line से तो उस Line को हम लोग बोलते है Principle Axis अब यह जो Principle Axis है, इसके बीच में भी एक Point होता है, जिसको हम लोग बोलते है Focus जिसे हम लोग F से भी denote करते हैं, तो I hope अब आपको यह Clear होगा अच्छा यहाँ पर एक चीज का ध्यान देना, कि यह जो हमारी Principle Axis है, क्या यह Radius भी हो सकती है इस Circle की, बिल्कुल Exactly इसकी Radius भी हो सकती है, तो यहाँ पर जो Focal Length होगी, वो क्या होगी हम लोग बोल सकते हैं, कि It is Half of the Radius, मतलब यह जो Radius है, इसका Half है तो इसको R by 2 से Represent कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, तो इसी तरीके से कुछ हमारा जो Structure है पुरा वो बन गया, तयार हो गया और इसी के Basis पे अब हम आगे के Concepts समझेंगे, तो अब हम समझने वाले हैं Concave Mirror के बारे में Concave Mirror एक Spherical Mirror होता है, जिसकी Reflecting Side अंदर की तरफ होती है, यह देखो, यह जो अंदर की तरफ आपको दिख रहा है, it is known as the Reflecting Side of Concave Mirror Sir, अगर हम लोग पीछे से Raise of Light को Reflect करने की कोशिश करेंगे, तो होगी क्या? नहीं होगी, Concave की Case में नहीं होती Next, अच्छा, अगर हम लोग Principle Axis की Definition देखें, या फ़र Principle Focus की Definition देखें, तो वो क्या होती है? बहुत important है, आपको बस Definition पता होनी चाहिए देखो कभी भी एक Ray of Light जो की Parallel है किसके Principle Axis वाली लाइन के देखो, Principle Axis वाली लाइन आपको याद होगी, Principle Axis लाइन के जो भी Ray of Light parallel है, वो जैसे ही Reflect होगी, तो वो किस से पास होगी? Focus वाले Point से, तो इसी वाले Point को हम लोग बोलते हैं, This Point is known as Principle Focus of Concave Mirror, बहुत Simple सी Definition ह यह Definition हमने पूरी अच्छे से Detail में समझ ली, एक Ray of Light आई, जो टकराई, टकराने के बाद, Reflect होने के बाद, जब यह पास करेगी, तो किस से पास करेगी? It will pass through Principle Focus, Next, किस तरीके से हम लोग कौन के Mirror के उपर Images Draw करते हैं? देखो कुछ Rules हैं, सबसे पहले, एक Ray of Light जो की Parallel ह After Reflection वो पास करेगी through Focus, मतलब यहां से एक Ray of Light आई, पैरलल, किस के Parallel है? यह Principal Focus के Parallel है, जैसे ही यह टकराएगी यहां पर, देखो, Reflect होगी जैसे ही यह, तो यह किस से पास करेगी? It will pass through Focus, एक Ray of Light जो की पास करेगी through Focus, After Reflection वो पैरलल बन जाएगी, तो एक Ray of Light आई, जो क पास की फोकस के थुरू पास हुई, फोकस से पास होने के बाद, जैसे ही यह Reflect होगी, यह क्या बन जाएगी? पैरलल, एक Ray of Light जो की Center of Carvature से पास करेगी, यह देखो, एक Ray of Light को अमने Center of Carvature से पास कराया है, तो वो जैसे ही Reflect back करेगी, तो सेम पाथ पर ही वो Reflect back करेगी, एक Ray of Light आई, जो की Focus से पास हो रही थी, Reflect होने के बाद, Mirror से कैसी हो गई? पैरलल, एक Ray of Light थी, जो की Center of Carvature से पास हुई, Reflect होने के बाद, वापस उसी रास्ते पर वो चली जाएगी, अब हम लोग कुछ images ड्रॉ करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले आपको पता होना चा कैसे characteristics होंगे image के, ऐसा आपके exam में भी आ सकता है, तो अच्छे से समझ लेना, object beyond center of curvature, हमने क्या करा, object को center of curvature के पीछे रख दिया, एक Ray of Light को बिल्कुल straight ले गए हम लोग, और फिर एक Ray of Light को हमने पास करा center of curvature से, अच्छा center of curvature से पास करेंगे, तो rule number 3 के अंदर हमने क्या वेचर से ये वापस अपने रास्ते पर आ अच्छा, फिर हमने क्या करा, एक Ray of Light को बिल्कुल parallel pass कराता to principal axis, जैसे ही वो reflect होगी, वो किस से पास होगी, it will pass through focus, अब ये जो दोनों Ray of Light है, ये कहां पर आकर मिल रही है, इस वाले point पर, तो इस वाले point को हम highlight कर लेंगे, और principal axis वाली जो line है, वहां से इस point तक एक line खीच देंगे, नीचे हम लोग बोलेंगे A- और उपर बोलेंगे B- और head और tail बना देंगे object का, इस तरीके से कुछ हमारा object draw होगा, जब object होगा, beyond center of curvature, अच्छा आप इसकी image के characteristics बताने आपको, बहुत simple है, बच्चे बहुत confused होते हैं, लेकिन हम simple तरीके से समझेंगे, सबसे पहले आप ये बताओ कि कहाँ पर जो हमारी ये जो image form हुई है, उसकी location क्या है, तो यहाँ पर आप एक चीज देखो कि image कहाँ पर form हुई है, between center of curvature and focus, इन दोनों के बीच में, तो क्या लिखोगे, images form between focus and center of curvature, अच्छा image कैसी है, सीधी है या उल्टी है, inverted मतलब की उल्टी है, उल्टी चीजों को हम लोग inverted बोलते हैं, फिर image कैसी है, real है या फिर नकली है, अच्छा real कैसे पता लेगा आपको, क्या ये जो हमने ray of light जो pass कराई थी, क्या ये असलियत में यहाँ पर एक दूसरे से meet करी है, बिलकुल, ये जो line थी ये असलियत में meet करी है, इस वज़े से image क्या होगी, real, अच्छा image का size देखो, real वाली object से, ये object है, और ये हमारी image बनी है, इस object की, तो object का size तो बहुत बड़ा है, और जो हमारी image है, वो बहुत चोटी form हुई है, तो diminished, यानि की बहुत चोटी form हुई है image, तो ये अब आपक इस तरीके से हम characteristics बता सकते हैं, अच्छा object को अब हम लोग put करते हैं near center of curvature, अच्छा एक line को हमने straight pass करा है, ठीक है, parallel pass करा है to principal axis, जैसे ही reflect होगी, it will pass through focus, एक line को हमने pass करा है from focus, जैसे ही reflect होगी, ये क्या हो जाएगी, parallel हो जाएगी, अच्छा अब ये दोनों यहाँ पर इस अच्छा अब characteristics पता लगाते हैं इस image के, कहां perform हुई है सबसे पहले देखो, बोल देंगे center of curvature पर form हुई है image, अच्छा image कैसी है, सीधी है या उल्टी है, उल्टी है, inverted है, अच्छा क्या ये lines असलियत में मिली है, बिल्कुल reality में मिली है, तो इसको बोलेंगे हम लोग real image, size कैसा है इसका, object से कितना बड़ा size है, मतलब बड़ा है या छोटा है object से, तो size तो हमें लग रहा है कि same ही है as object, तो हम लोग क्या लिख देंगे, same size, ये हो गए characteristics of image, third वाला point देखते हैं, अब हमने object को put करा है between center of curvature and focus, एक line को हम लोग ले गए parallel, जैसे हम इसे parallel लेके गए, तो after reflecting it passes through focus, और एक line को हमने सीधे pass करा है from center of curvature, तो ये इसी पात पर reflect back हो जाएगी, अब ये lines यहाँ पर आकर कुछ पीछे जाकर मिलती हैं, यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अपना एक point ड्रॉ करेंगे, और फिर principal axis से एक line कीचेंगे, और नीचे का नाम दे देंगे, A- और उपर B-, head or tail draw कर लेंगे, अपने object, object की image का, ठीक है, अब जो image है, वो कहाँ पर form हुई है, beyond, beyond का मतलब होता है, पीछे, center of curvature की beyond, पीछे form हुई है, अच्छा image कैसी है, उल्टी है, या सीधी है, inverted है, तो इसको हम लोग बोलेंगे, उल्टा, next है, image real है, या फिर fake है, दे size देखो, और यहाँ पर image देखो, object की, तो obviously बात है, object का size तो बहुत चोटा है, compared to image, तो यहाँ पर यह जो size है, यह बहुत ज़्यादा large है, large size की image है, तो अब यह आपको clear हो गया होगा, अब हम लोग क्या करेंगे, इस object को move करते है, to focus, focus के उपर move कर दिया, हमने object को, अब ह अब एक ray of light को हमने move कर दिया, directly from center of curvature, तो यह वही पर वापस reflect back हो जाएगी, अच्छा अब यह जो lines है ना, यह पता है कहाँ पर जाकर मिलेंगी, यह पता नहीं कहाँ पर जाकर मिलेंगी, at infinity जाकर मिलेंगी, इसमें आपको कुछ points याद कर लेने है, parallel rays कहाँ पर मिलती है, at जादा enlarge होता है, बहुत बड़ा होता है, तो यह होता है, अगर हम लोग object को put करें, at focus, अच्छा अगर object को हम और थोड़ा आगे move करें, between focus and pole करके देखें, करके देख लेते हैं, यह देखो, pole और focus के बीच में हमने object को move कर दिया, एक ray of light को हमने pass करा, अब focus से तो कोई भी ray of light pass होई ही नीरी है, तो एक ray of light जो pass हुई है, यहाँ पर incident ray आई है, after reflecting यहाँ पर चली गई है, फिर एक ray of light को हमने center of curvature से pass करा है, तो अब यह वाली जो lines है, यह कभी भी नहीं मिलने वाली, यह चीज़ तो हमें clear है, तो हमने क्या करा है, पीछे ले गया है, dot dot बना दिया, dot dot बना दिया है, यह क्यों बना दिया है, dot dot, मतलब कि हमने कुछ imagination करिया है, कि अगर यह ray of light अगर पीछे की तरफ चली जाती, तो image कैसी बना दिया है, अच्छा अब इस image को study करते है, कैसी image फॉर्म हुई है, सबसे पहले कहाँ पर image फॉर्म हुई है, देखो, reflected rays जो है, वो diverging है, तो यह image तो कहीं पर भी form नहीं हुई है, यह image हमने imaginary बनाई है, अब जो imaginary image हमने बनाई है, वो कैसी है, बिल्कुल सीधी है, यह देखो, same as, जैसा हमारा objective ऐसी ही image भी straight है, तो straight को हम लोग क्या बोलते है, upright या फिर erect, in science language, अच्छा image कैसी है, क्या असलियत में यह image बन है, अच्छा size कैसा है, यह जो नकली image है, इसका, compare to object, खाफी ज़्यादा enlarged है, object बिचा रहता है, चोटू सा है, और यह इतनी बड़ी है, तो अब आपको clear होगा, बिल्कुल clear होगा, next हम लोग देखते है, object अगर infinity पे है, अगर object बहुत दूर है, इंफिनिटी पर है, हमने एक ray of light को pass करा है, after reflection, focus से जाएगी है, फिर एक ray of light को हमने यहां से pass करा है, तो फिर दुबारा यह focus से जाएगी, parallel ray of light, अब यह दोनों कहां पर जाकर मिल रही है, rays of light, add focus, देखो, बिल्कुल focus पे मिल रही है, अब यह जो focus पे जाके मिली है, ray of light, आप सोचो कि कितनी छोट है, यह इतनी छोटी होगी है, हमारी जो image होगी, कि वो हमें दिख भी निरी है, आपर, तो image कहां पर बनेगी, add focus, कैसी बनेगी, inverted, उल्टी बनेगी, real image होगी, और point के साइज जितनी होगी, देखो, दिखी निरी, इतनी छोटी image है, तो यह six cases हैं, जो आपको पढ़ने है, पुट करा, at, where, between, center of curvature and focus, फिर हमने object को पुट करा, at focus, फिर object को पुट करा, between, focus and principal axis, फिर हमने object को पुट करा, at infinity, अच्छा, आपको एक काम करना है, फटाफट, Instagram पर जाओ, और मुझे, draw करके बेजो, object between, center of curvature and focus, आपको इसके characteristics भी लिखने है, image कैसी form होगी, फटाफट, practice करो, क्योंकि ये वाले questions आपको practice के साथ ही आएगा, ये concept समझ में, ये कोई add नहीं है, आपको एक बहुत ही important information देनी है, education को easy और affordable बनाने के लिए, हमने एक important step लिया है, आपके लिए, हमने ready करा है special content, जो आपके exam में बहुत help करेगा, इसमें आपको मिलेंगे chapter wise test paper, हर chapter के notes, benefits, साथ में combined test papers और priority doubt clearing, इसके साथ साथ और भी बहुत सारे benefits आपको मिलने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ 2.99 के membership prize में, subscribe के साथ में, join के बटन पे click करके, आपको ये membership purchase करनी है, ये prize limited time के लिए है, अरे वाँ भया, इतने कम prize में, इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी member बन जाता हूँ, अब बात करते हैं convex mirror की, सब कुछ सेम रहने वाला है, बस एक चोटा सा change है, देखो, concave mirror में क्या हो रहाता, यहां अंदर की तरफ सारी चीजें हो रही थी, convex mirror में क्या होता है, बस ये बा जोता है, यहीं से ये पूरा reflection का काम करता है, अच्छा सारी चीजें वैसी की वैसी रहती है, pole, focus, center of curvature, सब same as it is रहता है, बस कुछ rules है जो मैं पता होना चाहिए, और focus की definition पता होनी चाहिए, देखो, focus की definition बहुत ही simple है, in case of convex mirror, कोई भी parallel ray आ रही होगी, देखो, parallel ray आ रही ह generally at focus, ठीक है, यहाँ पर center of curvature पर हमने यहाँ पर एक ray को move कर आया है, तो यह center of curvature पर आ रही है, ठीक है, generally ज्यादा तर rays क्या कर रही है, they are coming and meeting at focus, तो यहाँ पर definition क्या हो जाएगी, the point on the principal axis at which all the rays coming parallel to principal axis will appear to meet or diverge from it, यहाँ तो यहाँ पर मिलेंगी, यहाँ पर यहाँ से diverge होती हुई, एक अलग direction में जाती हुई दिखेंगी, तो उसे ही हम लोग बूल देते हैं, focus of convex mirror, I hope अब आपको clear होगा, focus की definition in convex mirror, next हम लोग चलते है, rules to draw image on convex mirror, convex mirror के उपर images कैसे draw करते हैं, बहुत simple तरीका है, देखो अगर एक parallel रहा रही होगी, तो वो जैसे ही convex mirror से टकराएगी, यह देखो diverge होगी, simple है, reflect होगी, reflect होगे, color direction में चली जाएगी, but sir यहाँ पर तो कोई भी image बनती हुई नहीं दिखरी, तो इसी वज़य से हमें convex mirror में imagination का use करना पड़ता है, अब इस ray of light को हम लोग पीछे की तरफ ले जाएगे, तो यह कहाँ पर मिलती हुई दिखरी है, focus के ओपर, a ray parallel to the principal axis after reflection will appears to diverge from the principal focus in case of a convex mirror, देखो यह तो directly diverge हो जाएगी, लेकिन हम लोगों को imagination का use करके इसको पीछे मिलाना पड़ेगा, next, अगर कोई ray है, if a ray is forming on focus, it will become parallel, कोई भी ray अगर focus के ओपर बन रही है, तो वो क्या हो जाएगी, it will also become parallel, यह देखो, हम एक ray को लेकर है, जो की focus के ओपर form होनी चाहिए थी, लेकिन वो तो यहाँ पर reality में क्या हो रहा है, कि वो convex mirror से टकरा कर parallel हो जा रही है, but हम लोगों ने imagination का use करा है, वो आ रही है, ray of light, after reflection, हमने क्या करा है, इसको पीछे की तरफ ले गए, imagination, imaginary dots बनाया और यह focus पे जाकर मिल रही है, तो य actually में क्या हो रहा है, center of curvature से millinery है, यहाँ से directly convex से टकरा कर वापस reflect हो रही है, लेकिन हम जब imaginary lines को join करेंगे, तो यह पीछे center of curvature से जो भी हमारी ray of light मिलेगी, वो same path पर move करेगी, तो यह तीन rules हैं, जिसके थुरू हम convex mirror के उपर image draw करते हैं, तो देखते हैं, first वाला हमारा जो case ह देखो यहाँ पर हमने object को place करा है, एक हम सीधे straight ray of light को लेकर गए है, after reflecting यह आप देख रहे हो कि diverge हो गई है, लेकिन हम पीछे की तरफ क्या ले जाएंगे, line को ले जाएंगे, और यह focus के यहाँ पर line हमने खीचती है, देखो पीछे की तरफ यह वाली line पर ध्यान देना है को बस इस वाली line को हम लोग लेके गए है, next, फिर हमने एक और ray of light ली है, ठीक है, अब इसको हमने directly center of curvature पे, center of curvature से reflect हुई है, यह देखो center of curvature से reflect हुई है, तो पीछे हमने imaginary dots draw करके center of curvature से join कर दिया है, तो यहाँ पर आपको clear होगा, एक हमने कहाँ पर draw करी है, focus पे, एक हमने क कहाँ पर draw करी है, center of curvature पे, अब यह दोनों मिल कहाँ पर रही है, imaginary lines, इस वाले point पे मिल रही है, तो यहाँ पर हम लोग dot dot की form में हमारा arrow draw कर देंगे, head or tail बना लेंगे, और यह इस image के characteristics हम लोग लिख देंगे, सबसे पहले image कहाँ पर form हुई है, between F and P, मतलब focus और principle, pole के image है, नकली की image है, असलियत में तोड़ना मिल रही है, यह जो lines है, reflection के बाद यह तो पता नहीं कहाँ पर ही जा रही है, असलियत में नहीं मिल रही है, तो virtual है, और image देखो कैसी form हुई है, object देखो straight है, image भी straight है, तो erect or upright image form हुई है, size देखो एक बार image का कैसा है, small है compare to object, in the above case, reflected rays never meet, यह जो reflected rays है, असलियत में कभी भी नहीं मिलने वाली, इस उपर वाले case में, but imagination के थूरू हमने यहाँ पर यह पनाया है, next देखते है, image formation का case number 2, अच्छा, यहाँ पर parallel rays आ रही है, at infinity है, अब यह कहाँ पर जाकर मिलेंगी, at focus, यह हमने focus पे मिलाई है, जब यह focus पे form होरी है, image, location पता चल गी, कैसी image होगी, virtual होगी, नकली की होगी है, यह देखो, पीछे ही तो हमने line मिला ही है, असलियत में तो millinery lines, तो यहाँ पर पीछे हमने imaginary lines को मिला है, that is why these are virtual, और virtual होगी, तो erect यह फिर upright होगी, image, और size कैसा होगा, इसका बहुत ही छोटा small होगा, यह पर, जहाँ पर meet कर रही है, it is very small compared to the object, next, next वाला case हम लोग देखते हैं, कुछ important points जो है, वो यही दो cases हमें देखने हैं थे, in convex mirror, यह दो ही cases आपको practice करने हैं, और important points देखते हैं, अगर आप गलती से concave mirror में erect or diminished image बना रहे हो, तो सोच लोगे आपका यह गलत है, हम लोग mirror का formula और कैसे इसको apply करके questions को solve करना होता है, देखो mirror का formula काफी simple है, that is 1V plus 1U is equals to 1F, अब जो V है वो क्या होता है, image का distance, object का distance होता है, U और F क्या होती है, focal length, U और V को हम लोग हमेशा measure करते हैं, from pole, अच्छा radius of curvature अगर given है, तो F is equals to R upon 2, focal length कैसे होती है, concave mirror या फिर lens की क्या होगी, negative, और convex mirror या फिर lens की क्या होगी, positive, देखो focal length of concave is negative, focal length of convex is positive, आसान तरीके से समझते हैं, देखो यह हमारा एक, हमने क्या लिया है, हमने sign convention के लिए एक mirror को लिया है, ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज़ देखना, हम लोग जब भ scale पर जो right hand side वाली जगह होती है, वो positive में होती है, और वहीं पर अगर हम लोग पीछे की तरफ जाते हैं, तो वो negative होती है, बस वहीं बताया है, इसमें sign convention, positive, distance towards the right is positive, and distance towards the left is negative, बस यहीं बताया है, और कुछ ही नहीं है, height अगर upward में होगी, तो वो positive में होगी, और अगर height downward म होगी, नीचे की तरफ होगी, तो वो negative में होगी, यही हमें समझाने की कोशिश करी है, I hope आपको समझ में आया हो, लेकिन एक question से बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो एक object है, जिसको place करा है at a distance of 10 cm from a convex mirror, of focal length 15 cm, focal length कितनी है object की 15 cm, अब हमें find करनी है position of the object, और nature of the image, कैसे find करेंगे, बहुत आसान है, सबसे पहले हम formula देखते हैं, 1V plus 1U is equals to 1F, क्या-क्या चीजे गिवन हैं, यह देखो question के अंदर, सबसे पहले हमें object का distance, मतलब की U given है, that is 10 cm, यह लिख लो, जो की negative में है, सर negative या positive यह कैसे पता लगाया, आपने देखो, जब मैं negative बोल रहा distance कितना है, 10 cm from convex mirror, किस तरफ जा रहा है, towards left direction के अंदर object placed है, तो मतलब क्या negative में है object, clear है, यह तो बहुत ही simple सी बात है, तो इस वज़े से negative होगा हमारा यह, जो U होगा, फिर focal length क्या है, F is equals to 15 cm, focal length हमें given है directly, अब हमें formula के अंदर सारी चीज़ों को put करना है, सबसे पहले formula ल upon V, अब हमें find क्या करना है, देखो given क्या क्या है, हमें देखो U पता है, F पता है, क्या find करना है, बहुत ही simple है, अब V find करना है, तो हम लोग यह कर सकते हैं, कि आपने पढ़ा होगा LHS और RHS rule को, तो हम लोग अगर 1 V को left hand side ले जाएंगे, तो यहां पर यह दोनों minus हो जाए सिंपल है, बहुत सिंपल है, आसानी से कर रहे हैं हम लोग अभी तक clear है, अब चलो, अब 1 V is equals to 1 upon 15 minus 1 upon minus 10, देखो minus minus क्या हो जाएगा भया, प्लस हो जाएगा, प्लस हो गया, चलो, 1 V is equals to 1 upon 15 plus 1 upon 10, LCM ले ले लेते हैं, बिलकुल ले लेते हैं, LCM ले लिया हमने मज़े आ ग 2 plus 3 क्या होता है, 5 होता है, तो 5 upon 30 हमारा आजाएगा, 1 V is equals to 5 upon 30, अब क्या करेंगे हम लोग, 5 बन जा 5, 5 6 जा 30, 1 upon 6 आ गया, 1 लिखना जरूरी है क्या, नहीं, 1 को अटा देते हैं, चलो, अच्छा ये जो 6 है, इसके आगे क्या negative का sign दिख रहा है तुम्हें, नहीं दिख र अब देखो, V क्या है, हमारा positive है, और positive है, इसका मतलब क्या है, कि image कहां पर form हुई है, it is form behind the mirror, sir, कैसे form हुई है, देख लो, ये देखो, ये convex mirror है, बिल्कुल है convex mirror, अब देखो, behind the mirror ये image form हो रही है, positive में न, देखो, यहां पर, mirror के पीछे में form हो रही है, ये image, तो यहां पर, ये चीज़ आपको दिहान रखनी है, behind mirror form हो रही है, ये image, और इसको याद भी रखने की क्या ज़रत है, देखो, convex mirror के अंदर, ज्यादतर images बनती ही behind the mirror है, और कैसी image बनती है, virtual और erect, virtual मतलब की नकली और सीधी, सीधी और नकली image बनती है, ये दो properties तो आपको याद रहन नीची है, अगर आपने question के अंदर पढ़ लिया है, कि convex mirror है, तो ये चीज़ तो आप लिखी दो, कि image कैसी होगी, virtual erect, और behind the mirror, बस simple है, ठीक है, तो ये हमारा जो question है, इस question के through हमने समझा, कैसी mirror का formula यूज़ करके हमें apply करना है, और हमारा question solve करना है, चलते हैं आगे, आगे ह light, देखो, यहाँ पर एक ray of light हमने pass करी air से, जैसे ही ये पानी के अंदर enter करने वाली थी, ये पानी के अंदर enter करी, लेकिन इसको जाना तो कुछ इस direction में चाहिए था, बट ये थोड़ी सी टेड़ी हो गई, अब ये जो टेड़ी हुई है ना इसे ही बोल देते हैं, हम बहुत सारी important चीजे करते हैं, वो हम देखेंगे अभी, देखो, लेकिन इसके बीच में हम लोगों ने क्या करा, एक ये point था, जहाँ पर ये टकराई थी, जहाँ पर ये reflection इसने show करा था, reflect हुई थी हमारी रे, इस वाले point को हमने क्या करा, एक गोला बना दिया, और यहाँ स एक straight line draw कर दिया, और इस line को बोल दिया, हमने normal line, ठीक है, बस normal line हमने बना ली, simple है, normal line बनाना, ठीक है, कहाँ पर, जैसे एक ray of light आई, जैसी water के अंदर वो गई, जिस point पर वो water के अंदर गई है, यहीं पर हमने एक point बना और एक सीधी line खीच दी, जिसको बोल दिया, normal line, बोलते हैं, rarer, और कोई भी चीज जो भारी होती है, उसे बोलते है, denser, तो यहाँ पर हमने दो example लिए है, हमने एक ray of light, यानि कि एक ray को pass करा है, किसके अंदर from air to water, जैसे ही यह ray of light, water के अंदर enter करती है, इसको जाना तो इस position में चाहिए था, लेकिन यह हल किसी टेड़ी ह हो जाती है, और इसे ही हम लोग बोल देते हैं, reflected ray, और जो ray of light हमने originally pass करी होती है, इसे बोलते है, incident ray, अब यहाँ पर जो हमने एक straight line draw करी थी, कहाँ पर इस वाले point पर जहाँ पर यह enter करी थी water के अंदर, इस straight line को हमने normal बोला था, तो इस normal वाली line से incident ray, तक के angle को हम लोग ब बात करें, तो नीचे जो यह हमारी normal वाली line है, और जो refracted ray है, इस तक के angle को हम लोग बोलते है, angle of reflection, तो यह दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, अच्छा अगर कभी भी एक ray of light pass होती है, from rarer medium to denser medium, तो क्या होगा, angle of incidence जादा होगा, compared to angle of reflection, देख सकते हो, angle of incidence बड़ा करो, यह जो हमारी refracted ray है, यह किसकी तरफ bend हो रही है, it is bending towards normal, तो हम लोग बोलेंगे, bends towards normal, तो यह आपको एक case याद रखना है, कभी भी light अगर pass होगी, rare से dancer medium में, तो आपको यह दो point लिख देने हैं, और यह same to same ऐसी चीज़ें याद रखनी है, अच्छा क्या वाटर से भ medium है, उससे हमने एक ray of light को pass करा है, into rarer medium, मतलब dancer medium में water ले लो, भारी हो गया, और air क्या होगी, compare to water हलकी, तो वहाँ से हमने एक incident ray को pass करा, यह देखो, हमने जैसे ही इस incident ray को pass करा, यहाँ पर हमें देखने को मिला है angle of incidence, और यह क्या हो गया, angle of reflection, और बीच में जहाँ पर य हमने क्या करा है, एक normal वाली line draw कर दिये, अच्छा, यह जो angle of incidence और angle of reflection है, आप बताओ इसमें से greater कौन सा लग रहा है, सब बोलेंगे sir, r will be greater than i, r जो है, वो काफी ज़्यादा बड़ा है, compare to i, अच्छा, यह जो हमारी ray बहार निकलिया, यह जो हमारी reflected ray बहार निकलिया, जि it is bending away from normal, तो कभी भी एक ray of light जब denser medium से rarer medium के अंदर जाती है, तब हमें यह दो points लिखने हैं, और याद रखना है इन दोनों points को, अब next वाले point पे चलते हैं, क्या हो अगर हम लोग same ही medium के अंदर एक ray of light को pass करें, जैसे उपर भी air, नीचे भी air, तो ना ही angle of incident देखने को म कोई भी bending नहीं होगी, तो अगर same medium में ray of light को pass करें, तो कुछ भी नहीं होगा, यह याद रखना है आपको, अब case 4 के अंदर क्या है, अगर हम लोग कुछ अपना जादू ही दिमाख लगाएं, हम लोग क्या करें, कि rarer medium से ray of light को pass करें, dancer medium में, फिर उसे rarer medium में pass करें, त prism, prism के अंदर से जब भी हम लोग एक white light को pass करते हैं, तो वो जैसे ही white light prism के अंदर जाती है, prism क्या है, एक denser medium क्योंकि prism glass से बना हुआ है, glass is heavier compared to air, तो साफ बात है कि जैसे ही यह light जाती है, यह क्या हो जाती है, seven colors के अंदर divide हो जाती है, अब यह seven colors जब बाहार निकलत है, reflected ray की form में, तो यह अलग-अलग color बनके निकलते हैं, यह देखो, जैसे की, विबग्योर की form में निकलते है, violet indigo, blue, green, yellow, orange, red, तो इस तरीके से हमारा विबग्योर form होता है, कभी भी अगर हम लोग ray of light को pass करते है, from rarer to denser to rarer, तो हमें इस type का कुछ, एक interesting सा phenomenon देखने क मिलता है, आगे चलते हैं, आगे हम पढ़ते हैं, refractive index के बारे में, देखो, refractive index का मतलब क्या है, यह भी हम समझ लेते हैं, लेकिन उससे पहले, rarer medium, जिसको हम लोग बोलते हैं, और dancer medium, जिसको बोलते है, rarer medium क्या, जो थोड़ा light होता है, dancer मतलब की जो थोड़ा heavy होता है, अच्छा अगर मैं आपसे पूछू के ray of light की speed किस में ज़्यादा होगी, air में या water में, अच्छा आप run किस में fast कर सकते हो, air में या water में, सब बोलेंगे सर, अगर मैं हाथ ऐसे ऐसे हवा में गुमाता हूँ, और यही हाथ अगर मैं पानी के अंदर गुमाता हूँ, तो problem थ denser medium, जैसे की water, अच्छा water के लावा और भी क्या example हो सकता है, eyes, अगर eyes के अंदर आप pass करते हो, light को, from water to eyes, तो water से और ज़्यादा speed slow हो जाती है, eyes में जाती है, तो जब भी हमारी light, तो यह चीज़ आपको याद रखनी है, next है optical density या पर reflective index, मतलब की light की density, इसको हम लोग किन symbol से represent करते है, from n, m and mu, basically इने बोलते हैं हम लोग mu, mu का जो symbol है, इस से हम लोग represent करते है, optical density या पर reflective index को, अब एक case study से समझते हैं, हमारे इस refractive index के बारे में, देखो, यहाँ पर हमारे पास क्या था, हमारे पास है mu, mu जादा है, और v, यानि कि velocity कम है, तो इस case में क्या होगा, कि mu जादा होनी के वज़े से velocity कम हो जाएगी, in this case, speed of light जो कि v था, वो slow होगा, क्योंकि optical density यानि कि refractive index जादा है, तो मतलब अगर mu बढ़ेगा, तो जो हमारी speed of light है, यानि कि velocity है, वो decrease हो जाएगी, अच्छा, अगर मैंने speed of light भढ़ा दी, तो mu क्या हो जाएगा, अपने आ opposite work कर रहे हैं, in conclusion, हम लोग यह बोल सकते हैं, कि mu is inversely proportional to velocity, तो जो mu है, that is inversely proportional, मतलब उल्टा चलते हैं दोनों, अगर mu जादा होगा, तो velocity कम होगी, अगर velocity जादा होगी, तो mu कम होगा, यही बताया है हमें, next, हम देखने वाले हैं, Snell's law, sin i by sin r is equals to constant, until medium remains safe, समझते हैं इसको case 1 के अंदर क्या हो रहा है, तो यहाँ पर हमारी एक incident ray आई, जैसे ही यह incident ray आती है, water के अंदर enter करती ही, यह refracted ray बन जाती है, और थोड़ा सा normal की तरफ bend करती है, अच्छे, इसका sine i और sine r से क्या मतलब है, और Snell's law से क्या मतलब है, समस्ते हैं भी, मान लीजिए, यह incident ray ने angle बनाया था 10 degree का, 10 degree का angle तो सर नहीं बन रहा, नहीं बन रहा, लेकिन example के लिए समझा रहा हूँ, आपको आसान करके, और refracted ray ने angle बनाया 5 degree का, दोनों में कितना difference था 5 degree का, इसने 10 degree का angle बनाया incident ray ने और इसने 5 degree का, अच्छा आप यहीं पर अगर हम लोग case 2 के अंदर देख अब दोनों में कितना difference था 5 degree का ही, अच्छा अब हमने क्या करा, हमारी incident ray को थोड़ा और जादा टेड़ा कर दिया, इसने angle बनाया 70 degree का, और जो हमारी refracted ray थी उसने angle बनाया 65 degree का, तो मतलब अब यहाँ पर आपको क्या समझ में आ रहा है, तीनों में ही 55 degree का ही difference था, मतलब sin i और sin r constant रहते हैं, जब तक हमारा medium जैसे air और water ये दोनों same थे, अच्छा अगर यहाँ पर मैं water की जगा eyes यूज़ कर लेता, तो शायद थोड़ा सा difference आ जाता, incident ray में भी और हमारी refracted ray में भी, तो यही था हमारा स्नेल स्लो काफी आसान था, अब हम समझते हैं lateral displacement के बारे मे देखो lateral displacement काफी simple है, एक हमने ray को pass करा, जैसे ही हमने इस ray को pass करा, यहाँ पर रख दिया हमने glass slab, इस glass slab के अंदर जैसे ही ये ray जाएगी, ये थोड़ इसी क्या हो जाएगी, normal की तरफ bend हो जाएगी, actual path तो इसका ये था, ये देखो dot dot वाला असलियत में तो इसे ऐसे जाना बट ये कहां से rarer, मतलब air से जैसे ही एक dense medium, यानि की glass के अंदर आई है, ये थोड़ इसी normal के तरफ bend हो गई है, अच्छा ये सर कैसे मालने हम लोग, देखो मैंने आपको बोला था ना, case 1 के अंदर ही हमने पढ़ा था और मैंने आपको बोला था कि याद भी करने ना जरा आती है, यहां पर भी यही हुआ है, कुछ अनोखी चीज नहीं हुई, नॉर्मल की तरफ bend हो गई, अब ये अराम से इंसिडेंटरी जा रही थी, लेकिन अब ये glass lap से बाहर निकल रही है, तो मतलब क्या हो रहा है, it is getting out of denser medium to rearer medium, glass क्या था denser medium और air क्या थी, rearer medium, अब जै कैसे ही ये बाहर निकलेगी, किसकी तरफ bend होगी, it will bend away from normal, कैसे मानोगे आप ये मेरी बात, अभी हमने study करा था case 2 के अंदर, कि जब भी हमारी एक incident rate, denser medium से rearer medium के अंदर जाती है, so it moves away from normal, normal से दूर चली जाती है, देखो ऐसा ही हुआ है, normal से दूर चली गई है, तो यहां पर यही था हमारा lateral displacement, lateral displacement is the perpendicular distance between the emergent ray from glass lab and the incident reproduce forward, अच्छा है इसमें lateral displacement क्या था, अब आपको ये चीज़ क्लियर हो गई, lateral displacement मतलब कि जो actual इसका path था, वहां से लेके इस वाले path तक को हम लोग क्या बोल देते हैं, we call it lateral displacement, ये देखो, actually में ये ऐसे कुछ move करना चाहे था, इस incident ray ये को, बट ये कहां पर move कर गई, ये हलक आसा normal की तरफ bend हो गई थी, because medium change हुआ था, air से glass lab के अंदर आए थी हमारी light, तो थोड़ा सा ये bend हो गई थी normal की तरफ, तो इसी वज़ा से ये थोड़ी सी टेड़ी हो गई थी, तो ये जो टेड़ी हुई थी, यहां तक टेड़ी ह कर आई है, फिर दुबारा जैसे ये air के अंदर release हुए, फिर दुबारा ये normal के, normal से away bend हो रही है, तो यहां पर ये point से लेकर ये वाला जो actual इसको move करना चाहिए था, जिस point से, उस point को हम लोग mark करके कह देते हैं, lateral displacement, मतलब bend होने के एक तरीके से quality को lateral displacement बोलते हैं, अच्छा lateral displacement के कुछ factors हैं, जो हमें पता होने चाहिए, सबसे पहले अगर incident ray ज्यादा होगी, तो lateral displacement भी ज्यादा होगा, अगर angle of incidence ज्यादा है, तो उसकी वज़य से हमारा displacement ray भी increase हो जाएगी, अच्छा अगर mu ज्यादा है, मतलब refractive index ज्यादा है, उसकी वज़य से भी हमारी displacement increase होगी जितनी ज्यादा thickness होगी, उतनी ज्यादा lateral displacement होगी, मतलब जितना मोटा glass का slab होगा, उतनी ज्यादा lateral displacement होगी, violet color की सबसे ज्यादा lateral displacement होती है, क्योंकि violet की सबसे चोटी wavelength होती है, अच्छा lateral displacement का मतलब क्या होता है, bend होने की quality है देखो, तो सबसे ज्यादा देखो, जब हमने white light को prism से pass करा है तो सबसे ज़्यादा कौन सा color bend हो रहा है आप बोलोगे violet वाला यह देखो कितना ज़्यादा bend हो गया है तो सबसे ज़्यादा lateral displacement मतलब bend होने की quality किसने दिखाई है violet color ने I hope अब आपको यह clear होगा next है अगर हमारा lambda यानि की wavelength कम होगी तो lateral displacement ज़्यादा होगा अच्छा क्या यह हमें समझना है या याद ही याद करना है आपको सिर्फ याद ही करना है क्योंकि यह वाला topic काफी ज़्यादा vast है और आप बड़ी classes में पढ़ोगे अगर आप science लेते हो तो तो यहाँ पर अगर lambda कम है मतलब wavelength कम है तो lateral displacement क्या होगी ज़्यादा होगी अब यह wavelength वाला topic बड़ी class में आप अच्छे से समझोगे convex lens वो वाले lens होते हैं जिने हम लोग converging lens भी बोलते हैं मतलब कि अगर कोई भी ray of light आएगी तो वो converge यानि की मिल जाएगी इनसे पास होने के बाद और अगर concave lens की बात करें तो यह diverging lens भी कहला जाते हैं मतलब कोई भी ray of light आएगी इनसे पास होने के बाद वो diverge हो जाएगी फैल जाएगी आगे चलते हैं convex lens का अगर हम लोग बिलकुल center point देखें तो इसे हम लोग पूलते हैं optical center अकिर convex lens बना कैसे है जब हमने दो convex mirror को जोड दिया आपस में तब हमारा convex lens बना है अब convex lens के अंदर भी कुछ चीज़े हैं जो हमें पता होनी चाहिए एक तो optical center और फिर यहाँ पर जो पस्ट वाला हमारा convex mirror था उसे बोलतेंगे हम लोग इसका जो center of curvature होगा C1 और जो दूसरे वाला हमने जोडा था हमारा convex mirror उसके center को हम लोग बोल देंगे center of curvature 2 C2 ठीक है आपको आई होप यह चीज़ें clear होगी C1, optical, center and C2 अब हम लोग फर्दर देखते हैं किस तरीके से work करता है हमारा focus और second focus हमारे convex lens में तो यह हो गया F1 मतब एक हमारा जो convex lens था उसका focus हो गया यह और यह दूसरा focus हो गया इसका जिसे बोला है हमने F2 principal focus और second focus जो F1 है this is principal focus and this is second focus को हम लोगोंने क्या बोला है F2 अब आगे देखते हैं हम लोग next array of light convex lens का यह rule है कि एक ray of light जब भी pass होगी through optical center वो emerge होगी without any deviation अब हमने देखा था कैसे deviate हो रही थी light deviate मतलब की इधर उधर जा रही थी convex lens में क्या हो रहा था जो भी ray of light इससे pass हो रही थी वो क्या हो रही थी it was converging मिल रही थी एक साथ तो ऐसा नहीं होगा convex lens के case में अगर हम लोग देखते हैं अगर एक ray of light optical center से pass होगी तो वो straight उसी path पर चलने वाली है ठीक है यह चीज़ आपको clear होनी चाहिए next अच्छा अगर वो इधर उधर से pass होगी तो क्या हो जाएगी तो वो converge हो जाएगी जैसा आप देख सकते हो अच्छा converge कैसे होगी जैसे f1 इसे बोला है हमने अब f1 के अ बस ये दो चीज़ें आपको और याद रखनी है convex lens के अंदर अच्छा ये lens जो है ये converging होता इस वज़े से कोई भी ray of light straight आएगी इसे जैसे ही pass होगी converge हो जाएगी मिल जाएगी लेकिन अगर optical center से pass होगी तो वो नहीं मिलेगी जैसा अभी हमने पीछे वाले rule में पढ़ा ह next आगे हम लोग पढ़ते हैं कि image formation कैसे होता है convex lens के ओपर case 1 देखने वाले हैं हमने object को put करा है beyond 2f1 जो 2f1 था इसके पीछे put कर दिया है object को ठीक है अब कैसी image बनेगी देखो एक हम लोग ray of light को straight लेके गए एक ray of light को हमने optical center से pass करा है अब ये दोनों जाकर कहां से pass होगी अब से पहली वाली जो ray of light थी वो तो pass हो जाएगी f2 से और जो optical center वाली थी वो तो straight ही निकल जाएगी तो अब ये जब straight जारी है यहां पर जारी है तो ये इस point पर जाकर दोनों मिल जाते हैं हम क्या कर देंगे यहां पर एक dot लगा देंगे और यहां से उपर से हम लोग ज से एक line कीचेंगे नीचे की तरफ और इसको draw कर देंगे a dash और b dash लिखकर अब यहां पर हमारी image form हुई है अब इस image के characteristics के बारे में लिखना है image कहां perform हुई है जैसा मैंने आपको बोला था सबसे पहले हमें location बतानी है f2 और 2f2 के बीच में तो हम लोग लिख देंगे images form between f2 अच्छा image real होगी क्या बिलकुल यह lines असलियत में मिल रही है अच्छा image कैसी form हुई है object का head इदर था और इधर head कैसा हो गया उल्टा हो गया है तो उल्टा हो गया इसे क्या बोलेंगे हम लोग science की language में inverted अच्छा यह देखो हमारा object का size और यह देखो हमारी image का size तो यहां पर जो हमारी image है that is smaller than the object तो इस वज़े से diminished लिखेंगे हम लोग इसका size next अगर image formation कैसा होगा अगर हम लोग object को put करें at 2f1 देखो 2f1 के ओपर हमने object को exactly put कर दिया अच्छा इसके अंदर क्या होगा हम लोग एक straight line लेके गए फिर दूसरी line लेके गए हमारी जो थी अब triple axis ये f2 से pass हो जाएगी और जो optical center से pass हो रही थी वो straight जाएगी यहाँ पर जाकर मिल रही है अब यहाँ पर हम लोग line draw कर देंगे और फिर अपनी image के बारे में बात करते हैं सबसे पहले image form कहां पर हुई है 2f2 के उपर हुई है तो हमने लिखा images form that 2f2 अच्छा असलियत में alliance मिली है तो real है real है और फिर image कैसी form हुई है उल्टी तो inverted है size कैसा है object को और image का दोनों का size सेम है तो same size लिख देंगे अच्छा अब object को हम थोड़ा बीच में move कर लेते हैं 2f1 के और f1 के बीच में यह हमने बीच में रख दिया object को अच्छा एक incident ray को लेकर गए हम लोग जै यहां पर मिल रही है तो हमने draw कर दिया a dash और b dash को यहां से arrow कीच के principle axis से अच्छा image जो है वो form कहां पर हुई है beyond 2f2 2f2 के भी पीछे जाकर form हुई है अच्छा image कैसी है असलियत में मिल रही है यह lines बिल्कुल real है अच्छा image उल्टी है inverted है object के compare में image का size क्या है काफी 2f1 और f1 के बीच में अब exactly f1 पर put कर दिया straight हम लोग एक line लेके जाएंगे तो that will pass through f2 और फिर दूसरी line हम लोग लेके जाएंगे optical center से अच्छा आप यह दोनों जो rays हैं यह कहां पर जाकर मिलेंगी और image कहां पर बनेगी image बनेगी at infinity real image बनेगी inverted बनेगी और size कैसा होगा उसका highly enlarged यानि की highly magnified बहुत बड़ी बनेगी चलो अब हम object को put कर रहे हैं between f1 and o मत्तब की focus 1 और optical center के बीच में put कर रहे हैं चलो image बना के देखते हैं हम लोग अच्छा image इस case में देखो नहीं बनेगी सबसे पहली चीज़ तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा imagination का use यह जो lines है यह कभी भी मिलने नहीं वाली तो हम लोग imagination का use करेंगे dot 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 back side में इसके draw कर देंगे lines को और हम लोग यहाँ पर हमारी image को बना देंगे ठीक अब यह द object रखा था वहीं पर image बनी है location पता चल गई अच्छा image कैसी है virtual नकली है और सीधी है यह देखो object भी सीधा था और image भी सीधी बनी है और image का size कैसा है enlarge in this case rays are diverging and diverging rays never meet इस वाले के इसके अंदर जो rays थी वो diverge हो गे थी और यह diverge होने वाली rays कभी भी नहीं मिलती अब हम लो लोग image formation करवाने वाले है आट infinity infinity इन्फिनीटी पर कर आने ओले चरेक्टेस्टिक्स कि बात करते हैं image कहां पर फॉर्म होगी at f2 देखो infinity पर हम लोग ले गए है यह raise of हम लोग लेकर रहे है पहले। लेकर आए है अब देखो यहां पर जो image है वहां पर फॉर्म कहां पर होगी और image का size कितना होगा point जितना बहुत ही छोटा जो कि हमें दिख रहा है यहां पर देखो point जितना size है तो आई होप आपको clear होगा कैसी image formation होता है on convex lens अब हम देखने वाले हैं image formation in concave lens कुछ important point है जिने हमें याद रखना है rules काफे ही simple है अगर कोई भी ray pass करती है through optical center तो वो pass होगी undeviated मतलब की कोई भी उसके अंदर change नहीं आएगा अगर वो optical center से pass होती है यही case convex lens में भी था अच्छा दूसरा rule यह है कि जैसे कि हमने कोई भी ray parallel to principal axis पास कराई तो वो क्या हो जाएगी it will diverge इस वज़ reality में मिलने नहीं वाली तो हमें ऐसे backwards imaginary lines ड्रॉ करके ही image formation करना पड़ेगा अच्छा एक amazing बात यह है के concave lens के अंदर जादा आपको cases नहीं पड़ने बस एक ही characteristic है image का जो आपको याद रखना है और समझ लेना है object को आप किसी भी position पे put करोगे तो यही characteristics of image आएंगे तो यहाँ पर हमने object को put कर दिया between two f1 and f1 कहीं पे भी put करते तब 20 यही same result आथा तो यहाँ पर हमने एक ray को पास कराया from the concave lens तो यह diverge हो गए और फिर दूसरी ray को पास कराया from optical center अब यह diverge हो गई है इसका मतलब क्या यह दो rays कभी भी मिलने नहीं वाली तो अब इस case में हम लोग क्या करेंगे यह वाली जो हमारी ray है जो diverge हुई है इसको थोड़ा सा हम लोग पीछे की तरफ imaginary lines ड्र यहां पर मिल रही है imaginary वाली हमारी और एक यह जो real वाली थी यह इस वाले point पर मिल रही है तो हम लोग क्या करेंगे यहां पर अपना dot dot के through ही दिखाएंगे dot dot का मतलब imaginary lines होता है तो dot dot के through ही हम अपनी image का formation दिखा देंगे अच्छा जो image है वो कहां perform होई है on the same side as the object between f1 and o य image कैसी है क्या asley है या नकली है क्या asi यह aligns मिली है नहीं मिली है तो यह क्या है virtual और image कैसी है बिल्कुल सीथी है यह फिसकू यह एइंडr Mov wounds and upright मतलब सीधी है तो erect and upright बोलेंगे अच्छा size कैसा है इसका it is small size कितना है छोटा है compared to the यह जो हमने अभी-अभी object देखा है इसके compare में size जो image का है वो काफी छोटा है अच्छा यहीं पर हमारा यह chapter खतम होता है आपने अगर यहां तक इस chapter को देखा है और समझा है तो very good, very nice इस chapter को आप कम से कम अपने final boards के exam से पहले इस video के through 3-4 बार revise जरूर करना तो अच्छे से अच्छे marks आएंगे आपके साथ में जितने भी cases हमने एक-एक step-by-step study करे हैं उन्हें draw भी करना प्राक्टिस भी करना characteristics of image आपको तभी समझ में आएगा so best of luck for your exams, thanks for watching, see you in the next video, bye bye till then मनु से ग्यान लेते रहो